आज मैं आपके साथ उड़त की दाल की खिचडी शेयर करूंगी उसके लिए नमक कटा हुआ अधरक, मा की दाल एक कप, दो कप वास्पती चावल और देसी घी लगेगा सबसे पहले हम मा की दाल और चावलों को अलग-अलग धोके अच्छे से रख देंगे एक कुकर में हम चार ग्लास पानी दालेंगे उसमें एक चमच नमक और मा की दाल दालके इसको प्रेशर कुप करेंगे मैंने इसे 4 प्रेशर दिये और उसको मैंने चेक किया तो ये अच्छे से गल गए थे फिर मैंने इसमें ये चावल, अधरक, नमक और देसी घी डाला और इसको अच्छे से हिलाया और उसके बाद आपने इसमें पानी चेक करना है आप पानी उंगली के एक भाग तक ले लीज और तीन प्रेशर के बाद ये खिच्री बनके त्यार हो गई और इसको अपने मन पसंद अचार दहीं देशीगी के साथ गरम-गरम परोसे और मकर संग्रांद में इसका अनन ले आप सब को मकर संग्रांद की शुब कामना है मेरे चनल को लाइक, शियर और सब्सक्राइब करिये थैंक्स फॉर वाचिंग